आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फ़ोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि एक convex lens जिसका कि focal length हमारा 20 सेंटीमीटर है, इसे हमने डायमीटर के अलोंग टू हाफ़ में कट कर दिया। तो हमने इन दोनों को जहाँ रखा है, उसके बीच का हमारा डिस्प्लेसमेंट है t equals to one centimetre ठीक है। और हम जो इस एक्सपेरिमेंट में लाइट यूज़ कर रहे हैं, उसका wavelength हमारा 476 नैनोमीटर और हमारा पॉइंट सोर्स से हमारा जो फ़र्स्ट पार्ट है convex lens का, वो 40 सेंटीमीटर पे रखा गया है। तो हमसे पूछा गया है कि हमारा स्क्रीन पे जो कि सेकेंड हाफ़ से 1.4 मीटर के डिस्टेंस पे है, उस पर फ़र्स्ट maximum का पोजीशन क्या होगा, ठीक है। तो देखिए, यहाँ पे बेसिकली हम इंटरफेरेंस देख रहे हैं। एक तो जो सोर्स से हमारा सेकेंड हाफ़ से जाते हुए पहुँच रहा है स्क्रीन पे, ठीक है। लेट से कि हमारा पी पॉइंट पे फ़र्स्ट maximum बन रहा है, ठीक है। तो हम फ़र्स्ट मैक्सिमा के लिए पहले पार्ट डिफरेंस निकालने के लिए ड्रॉ कर लेते हैं कि हमारा कौन कौन सा रे पहुँच रहा है पी पे, ठीक है। ये हो गया हमारा पी पॉइंट जहाँ पे कि हमने मान लिया हमारा फ़र्स्ट ऑर्डर maximum और दूसरा रे हो गया जो कि हमारा सेकंड वाले लेंस से जा रहा है, ठीक है। तो देखिए सेकंड वाला लेंस से ये ये भी पी पे पहुँच गया। अब पी पॉइंट पे हमारा चाहिए जितना भी पार्ट डिफरेंस होगा उसके लिए हमें चाहिए कि वहाँ पे पार्ट डिफरेंस हमारा लामडा के मल्टीपल में हो, ठीक है। ये रे हमारा हो गया, अरे दूसरा ये हो गया, ठीक है। हम इसे मान लेते हैं पॉइंट एस वन और इसे मान लेते हैं पॉइंट एस टू, ठीक है। तो ये डिस्टेंस हमारा हो जाएगा, this distance is d small d, ठीक है। अब देखिए हमारा लेंस फार्मूला से हो जाएगा using lens formula, using lens formula, हमारा लेंस फार्मूला होता है v equals to F U upon U minus F. तो यहाँ पे दोनों के लिए सॉल्व कर देंगे, ठीक है। पहले के लिए हमारा हो जाएगा v1 one equals to F U one upon U one minus F, सबका वैल्यू पुट कर देंगे। तो एफ हमारा है पहले वाले का ट्वेंटी, एफ तो दोनों का सेम ही है, twenty into forty upon forty minus twenty, ठीक है। तो ये आ गया हमारा फोर्टी सेंटीमीटर। अब हम we to निकाल लेते हैं। We to हमारा हो जाएगा U two F upon U two minus F, ठीक है। तो दूसरे वाले लेंस के लिए you to हमारा हो जाएगा फोर्टी प्लस टी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फोर्टी वन, टी हमारा वन है, इंटू एफ़ हमारा ट्वेंटी है अपॉन फोर्टी वन माइनस ट्वेंटी, ठीक है? तो ये आ गया हमारा V two equals to thirty nine point zero four seven six centimetre. अब हम निकाल लेते हैं कि हमारा d कितना होगा। तो d हमारा हो जाएगा v2 two minus we one यानी कि इस सोर्स का दोनों हाफ़ के कॉरस्पॉन्डिंग जो इमेज बन रहा है उसका difference v two minus v one हमारा हो गया point zero four seven six centimetre equals to point four seven six millimetre हम लिख सकते हैं इसे, ठीक है? तो देखिए, ये S1 हमारा इस लेंस से सोर्स S का जो इमेज बन रहा है वो S1 हो गया और इस दूसरे वाले हाफ़ से जो S का इमेज बन रहा है वो S2 हो गया। हमारे पास अब S1 S2 का डिस्टेंस आ गया, ठीक है? तो अब हमें निकालना है P पॉइंट पे पार्ट डिफरेंस। तो अब निकाल लेंगे एट P हमारा ऑप्टिकल पार्ट डिफरेंस हो जाएगा delta X P equals to S S two plus S one P, ठीक है? तो इसे हम लिख सकते हैं S one S two plus S two P minus S one P, ठीक है? तो ये हो गया हमारा S S two minus S S one minus S one P minus S two P, ठीक है? तो अब इन सब S S two minus S S one हमारा वैल्यू है डी, ठीक है? Minus S one P minus S two P हो गया, ठीक है? तो देखिए, हम S one P minus S two P को लिख सकते हैं डी कॉस थीटा, ठीक है? और कॉस थीटा हमारा जब स्मॉल हो थीटा तो हम उसे लिख सकते हैं one minus theta square upon two, ठीक है? तो ये हो गया हमारा delta X P equals to D minus S one P minus S two P हमारा हो जाएगा D into one minus by square upon two capital D square, ठीक है? तो यहाँ से आ गया हमारा optical path difference equals to by square D upon two capital D square, ठीक है? अब देखिए, हमें चाहिए P पॉइंट पे मैक्सिमा, और मैक्सिमा के लिए हमारा पाथ डिफरेंस होता है एन लैम्डा, तो इसे हम एन लैम्डा से इक्वेट कर देंगे। तो यहाँ से हमारा बाई का वैल्यू आ जाएगा by equals to D into two root under two N lambda upon small D, ठीक है? तो अब हम, हमें चाहिए फ़र्स्ट मैक्सिमा, तो फॉर फ़र्स्ट मैक्सिमा हमने पी पॉइंट पे फ़र्स्ट मैक्सिमा माना है, तो ये हो जाएगा हमारा for first maxima by equals to D root under two lambda upon small D. अब हम इन सब का वैल्यू रख देंगे तो हमारा पी पॉइंट का पोजीशन आ जाएगा, पी पॉइंट का बाई कोऑर्डिनेट आ जाएगा। तो बाई हो गया हमारा डी दे रखा है हमारा वन मीटर, तो ये हो गया Three into root under two into N हमने वन ऑलरेडी ले लिया है, लैम्डा हो गया हमारा point four seven six into ten to की power minus three upon point four seven six. तो ये हो गया हमारा forty four point seven two millimetre, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।